ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵੋ, ਪਤਨ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਹੋਏ ਆ, ਪਾਟਨ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਸਿਹਤ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸਮਝੌਤਾ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਬਾਈ ਜੀ ਦੇ ਖੇਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਇਹ ਨਰਮੇ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਹੈਗੇ ਆ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਲਈ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਨਰਮਾ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਹਜਮ ਕਰ ਲਿਓ, ਇਹਨੂੰ ਖਾ ਲਿਓ। ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਸੁਣਨਾ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਵਰਤਣਾ ਵੀ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਖੇਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੂੜੀ ਪਾਉਣ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕਾ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਤੋਂ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਰੂੜੀ ਇਕੱਠੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਖੇਤ 'ਚ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਖੇਤ ਦੀ ਨਾਈਟ੍ਰੋਜਨ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਡੀਕੰਪੋਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਲਗਭਗ ਉਹ ਨੱਬੇ ਦਿਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ, ਤੇ ਨੱਬੇ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਫਸਲ ਤੇ ਬੱਲੀ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਤਰੀਕਾ ਇੱਕ ਅਪਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਗੋਬਰ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਐਡਵਾਂਸ 'ਚ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਡੀਕੰਪੋਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜੀ ਵਾਰਤਾਲਾਪ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਭਰਤ ਬਾਈ ਜੀ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਸੱਠ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਫਾਰਮਰ ਨੇ ਕਾਟਨ ਦੇ, ਇੱਥੇ ਗੁਜਰਾਤ ਤੋਂ ਹੀ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਾਂ ਖੇਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਹੋਏ ਆ। ਬਾਈ ਪ੍ਰਤੀਕ ਪਟੇਲ ਜੀ, ਇਹ ਵੀ ਨਰਮੇ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ, ਤੇ ਬਾਈ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਜੀ ਲੱਕੀ, ਜਿਹੜੇ ਨਲੀਆ ਏਰੀਆ ਤੋਂ ਇੱਥੋਂ ਤਿੰਨ ਸੌ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੋਂ ਦੂਰੋਂ ਆਏ ਨੇ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਿਤਾ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਵਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਡੱਬਵਾਲੀ ਤੋਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਥੇ ਕਾਟਨ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਆਏ ਨੇ। ਤੇ ਬ੍ਰਦਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੇਤਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੈਸੇ ਗੁਜਰਾਤ ਨੂੰ ਵਪਾਰੀ ਸਟੇਟ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਖੇਤ ਦੀ ਹੈਲਥ ਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਸੋਇਲ ਦੇ ਲਈ ਨੈਚੁਰਲ ਫਰਟੀਲਾਈਜ਼ਰ ਬਣਾ ਕੇ ਖੇਤ 'ਚ ਪਾਉਣ ਦਾ, ਇਹਦਾ ਤਰੀਕਾ ਸਾਡੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਸਾਂਝਾ ਕਰੋ।
आप आप जैसे कि ये रासायनिक खाद कोई भी ज़मीन में डालते हो, इससे अच्छा पहले ये है कि आप आपका जो खेत है वो मिट्टी है, वो हम मा, माता जी मानते हैं उसको, माँ मानते हैं, ठीक है।
कैसे करते हैं आप? जी जी भी माँ मानते हैं।
तो माँ को हमें डेवलप कैसे करना है वो हमारे हाथ में है। कोई आपको खाद देगा और आप डालेंगे उससे तो कुछ होना नहीं।
जी जी।
जैसे कि आप कोई भी आ, सरकार आती जाती रहती है, कोई भी आप कॉटन का सीड है या कोई भी सीड है, कंपनियां तो हर एक आती जाती रहती है, लेकिन हाँ मशीन आती जाती रहेगी, लेकिन ये ज़मीन है वो कहीं जाने वाली नहीं है, वो आपके पास के ही रहने वाली है।
जी हाँ हाँ आती रहेंगी, मशीन आती जाती रहेंगी, ठीक है, कहीं कहीं भागने वाली नहीं है। हाँ,
तो आपको ये करना है कि जो आप जो गोबर है वो ला बाहर से लाके डायरेक्ट खेत में डालते हैं वो नहीं डालना है, वो गलत है।
वो गलत है, वो कच्चा है। जैसे आप गेहूं निकाल के पहले उसको रखते हैं, फिर पिसाई करते हैं, फिर बुनाई करते हैं, फिर पकाई करते हैं, फिर खाते हैं।
हाँ उसको पकाना पड़ता, हाँ बस, हाँ पकाई करते वो हाँ, बस वो सेम पोजीशन यही है।
सीधा गेहूं को कोई नहीं खाता है। इस जी
ये है वो जैसे कि आपका खेत है, आपका फार्म है, जो जो भी उसमें का वेस्ट है वो सब इसमें डालना है।
हम्म हम्म हम्म
आप बाहर से जो खाद ला गोबर लाते हैं, गोबर इसमें डालना है। वो वेस्ट decomposer आता है, वेस्ट decomposer का उस पर स्प्रे करके उसको मट्टी से ढीक
जी ये इसको इसको खड्डे में क्यों डाला हुआ है?
खड्डे में डालेंगे तो वो जैसे कि उसको मॉइस्चर मेंटेन रहेगा।
मॉइस्चर मेंटेन रहेगा, ठीक है,
आपको इसको मैं हर साल छः महीने उसको रखता, वो जैसे कि तैयार होता है, बाद में उसको जब डालना है, वो डालने का भी एक टाइम पीरियड है।
रखता है, ठीक है, ओके।
आपको अर्ली मॉर्निंग डालना है, पाँच छः बजे से डाल के नौ बजे तक मिट्टी मिक्स कर देना है।
मिट्टी मिक्स कर दो। ओके।
आप जैसे कि धूप में पड़ा रहेगा तो उसके अंदर का जो हमारे काम के जो उसके बैक्टीरिया है वो उड़ जाएंगे, बाद में वो आपका कुछ काम का नहीं है।
हम्म। कहाँ?
वो बाद में आप मिट्टी डालो या गोबर डालो, वो सब एक ही है।
हम्म। जी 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 बिल्कुल।
आपको सबसे पहले उसका ख्याल वो रखना है, आपको पकाना है उसको, पका के बाद में उसको एग्जैक्टली टाइम पीरियड पे उसको खाद डालना है।
जी। ठीक है। अभी अभी इस खड्डे में जो मटेरियल पड़ा हुआ है ये कितने टाइम का है?
जैसे कि आप ये तीन महीने से पड़ा हुआ है,
तो अभी दिखाना है कैस किस तरीके का है ये, थोड़ा दिखाना। तीन महीने महीने में तो ये काफ़ी हो गया होगा, काला सोना बन गया होगा।
हाँ हाँ आप देख सकते हो।
जी ठीक है। अब इसमें कोई गर्मी नहीं बची है, तो इसको निकाल कितनी मात्रा में खेत में देते हैं फिर आप एक एकड़ में?
हाँ हम एकड़ में डेढ़ ट्रॉली या दो ट्रॉली तक।
दो ट्रॉली पचास क्विंटल तक माल देते हैं, साठ क्विंटल तक ਮਾਲ ਦੇ।
हाँ बस, हाँ बस,
ਕਿਸਾਨ ਭਾਈਓ ਦੇਖੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਤੱਤੇ ਘਾਹ ਚੱਲਦੇ ਹੋ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਮਿੰਟ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕੱਟਾ ਕੱਢੀ ਕੱਢਣ ਦਾ ਕੰਮ ਰੱਖਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਚਾਰ ਟਰਾਲੀਆਂ ਪਾ ਦਿਓ ਜੀ, ਛੇ ਟਰਾਲੀਆਂ ਪਾ ਦਿਓ। ਇੱਥੇ ਡੇਢ ਟਰਾਲੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਤੁਰੰਤ ਤੁਸੀਂ ਫਸਲ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਰੰਤ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਫਸਲ ਨੂੰ ਅਵੇਲੇਬਲ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਇਹ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ।
हाँ नुकसान नहीं करते।
ਤੁਸੀਂ ਬਿਜਾਈ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਹਰ ਵਾਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ?
अब बस बुजाई के आगे नहीं, बुजाई के टाइम ही देना है, बुजाई के टाइम।
हाँ, उसके एक साल बाद फिर देते हैं, हर साल बाद देते हैं।
हाँ एक साल बाद फिर, हर साल बाद।
तो ये एक थोड़ा बहाना लगाते हैं ज़्यादा बड़ी जो बड़े ज़मींदार हैं, 500 एकड़ है, एक हज़ार एकड़ है, बोलते हैं इतना गोबर कहाँ से लेके आए, इतनी लेबर कहाँ से लेके।
जैसे कि आप गोबर नहीं ला सकते तो जितना गोबर मिलता है तो उसकी क्वांटिटी कम करिए, लेकिन आप जैसे कि उसको वेस्ट decomposer डीकम्पोज होगा तब उसको कम मात्रा में डालें ना आपको।
हाँ। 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 हाँ, कंटिन्यूसली डालें।
हाँ उसको कंटिन्यू एक साल इसमें।
आप जहाँ जहाँ पे आपके अगल बगल में आपके पड़ोसी फार्मर नहीं डालते हैं, क्या अंतर नोट करते हैं इसकी?
हाँ
यहाँ पे उस ज़मीन में वो पानी भी कम लगता है या क्रॉप ज़्यादा अच्छी होती है, क्या फ़र्क क्या मानते हैं?
वो वो उसकी हाइट भी कम जाती है, वो उसके जैसे कि प्लांट है वो ग्रोथ भी इतना ग्रोथ नहीं करेगा।
हाँ। हम्म। फ्रूट सा ज़्यादा होगा।
फ्रूट भी आप देखेंगे तो ये जो प्लॉट है उसमें फ्रूट भी ज़्यादा लगे हुए होंगे, वो उतना उसका छोड़ है वो जैसे कि तीन फुट साढ़े तीन फीट तक ही होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आप ये जो डाला हुआ है खाद डाला हुआ है वो तो आप देख सकते हैं कितनी हाइट है, कितना फ्रूट लगा हुआ है।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत धन्यवाद किसान भाइयों। आप जितने भी किसान भाई यहाँ पे वीडियो को देखने आए हैं ना, इस वीडियो को शेयर मत करो, इस वीडियो को सेव कर लो और इसी इन्फॉर्मेशन को अपने खेत में लागू कर लो। आपका अगल बगल का तो पता नहीं, आपका तो फ़ायदा थोड़ा बहुत हो जाएगा। और, और वीडियो हम शूट करते हैं कॉटन की, वो भी आप देख लीजिएगा।